हेलो गाइज तुड़े इस फिफ्थ क्लास ऑफ फेशन डिजाइनिंग सब्जेक्ट है हमारा टेक्स्टाइल साइंस एफेक्ट टॉपिक है इस्प्रे पेंटिंग चलिए देख लेते हैं कि इस इस्प्रे पेंटिंग में हमें कहके चीजों की ज़रूरत है यह है बाटर कलर आज मैं आपको इस पे अइवरी शीट पे बताऊंगी यह तरी साइज पे और नेक्स क्लास में आपको बताऊंगी प्याबीक पे तो देख लेते हैं सब्सक्राइज यह अच्छा कालर यह टूटप्रेस है पेपर कटर फर्मानेंट मारकर और यह इस्टेंसि यह देखिए ऐसी आपको डिजाइन्स बनानी है कोई सी भी अच्छे से डिजाइन को ड्रॉप करना है और फे आपको यह अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है क्योंकि लाउड़न की वज़े से आप सब जानते हैं तो इसलिए मैं पुरानी दिखा रही हूं में पर फड़ी है तो यह आपको जस्ट एक कोई भी डिजाइन्स बनानी है और इसके ओपर यह शीट रखनी है रखनी है तो यह ऐसे करके रखना है और पर्मानेट मारकर से तो मैं आपको बनेट न सबक्राइब काटे सेजैन मारकर से डिजाइन करते यह कुछ अफी डिजाइन्स न देहा है मैंने एक प्र सबींदा काफी यह गला खाए इसल सुझाटि मीशी दिदिया, वर्य प्रखना की हम मैंने शीशीट शीवारणा है, मैंने लेडी देते, उ जैसे लगानी है, और फिर इसके बाद, कट करके, इसे करके एक साइट में लगानी है, उसके बाद जो है, यह आईवरी शीट पे इस पर पेंट करना है, यह पेपर कटरस से इसे आरा मरा कट करना है, सेम आपको स्टेंसिल सीट जैसे मैंने भी दिखाई इसको भी ऐसे ही पट्टर मैं मैं इसे आइवरी शीट के आपको बता रहे हूं और आपको वही यूज़ करनी है कर लेते ही कर लिए पूर मिंज़ें इंग चरो प्यूण कर लिए। यह थी कर लेते हैं पूरे इसके क्ट हो गया अफ ऐसे करके जह आप यह टी शिट बागर आप रापी या किसी पर भी आप यह डिजांड बना सकते हैं गरकि मैं इसको दिखाते हूं यह देखें टीशर्ट पर बनीवी इसके पेंड ऐसी आप कर सकते हैं किसी भी टॉपर या टीशर्ट बगर आपकर शीट रख लेना है फिर हमें इसेंटर में रख लेना है इसे अब बहुत आपकर शीट अब बनीवी यह प्रेपर उठेना तो इसलिए इसको ऐसे करना है और गाइस यह ब्रेश जो है आप न्यूवी लीजिए क्योंके इसलिए पुराना ब्रेश भी जो है उससे ज़रे बबल्स है हमारे मोटे भी गिर सकते हैं हमें बल्कुल बारिक वाले बवस गिराने हैं आप जो है एक ऐसी रफ न्यूस पेपर या कोई भी पेपर रफ लेना आपको और ऐसे करके इसको देखना है चेक करना है कि बवस जो है कहीं मोटे नहीं गिर रहा है यह देखिए अभी मोटे आ रहे हैं और किसी टीश्य पेपर या पुराने फैब्रिक से आप आप इसको अपने हाथ तो साफ कर लिजिए कि बड़े ही आराम से करना है आपको के यह देखिए और अब ही हमारे बबल्स जो है अच्छे से गिर रहे हैं मोटे नहीं गिर रहे हैं तो अब हमेद इस पेपलाई करना है के आराम आराम से आपको ऐसे ही करना है नहीं तो आप ज़्यादा चल्दी करेंगे तो फिर इसमें बबस बड़े बड़े गिर जाएंगे फिर आपका यह खराब हो जाएगा आप से करिए फैब्रिक पर यह और ज्यादा अच्छा लगता है किसी पर भी आप बना सकते हैं इस आइज साप कर लेते हैं है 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 एक फैड़ वाश कर लिए मैंने कि आईवरी शीट गंदी ना हो जाए यह देखिया राम सट आईए यह देखिया यह हमारा जो है इन वाला इस पर पेंट हो गया है इसी को आपको जो है फाइस में लगाना है चारो तरव आपको बॉर्डर कर देना है और इस पर पेंटिक लिखनी है और एक इसका आउड़ वाला मैं बताती हूं कैसे करना है यह देखिया ऐसे करके हमें एक बॉर्डर सा बना लेना है साइट में जितने में हमें करनी है आउड़ वाली और फिर जो है इसको ऐसे करके सेट कर देना है कोई भी डिजाइन जो भी आपकी हो आपके नियुस्टेपर या कोई भी रफ्सकेपर से चारो तरफ आपको ऐसे करके चुपा देना है यह ऐसे करके सेट कर लीजिए सारे स्रुप से हमने जो इसको भी बैसे करना है आपको ठीक है इसी आप फिल कर लीजिए उके बस करेंगे स्कुमादान है यह देखिए यह हमारा आउट हो गया यह इन हो गया ओके आप जो है अच्छे से अट्रेक्टिव सी डिजाइन बनाके इस तरीके से फाइल में आपको स्टेंसिल सीट अभी तो लाग डॉन नहीं मिलेगी तो अभी आप जो है इसी मेरे तरह से आइवरी शीट पर प्रेक्टिस कर लीजिए और उस इस साइट लगाने इस टेंशी शीट और इस साइट आपको अपनी डिजाइन मिना के लगाने ठीक है पेपर टूड़ी क्लास इस कम्प्लीट सी यू नेक्स ताइम विदी निव क्लास सब्जेक्ट है हमारा टेक्स्टाल साइंस एंड इफेक्ट टॉपिक है इस्प्रे पे अब्रेक्ट थैंक यू